मैंने बहुत सारी मूवीज़ या सीरीज़ ऐसी देखी थी कि वो सस्पेंस हो, थ्रिलर हो, उसके अंदर कुछ भी हो, मतलब सस्पेंस छुपा के रखा जाता था उसके अंदर, तो पता लगा लेता था कि हाँ आगे ये होने वाला है और यही जो है मर्डर या फिर इसी ने कुछ किया हुआ है, ऐसा पता लग जाता था। प्लॉट को समझ लो या फिर ऐसी कोई थिंकिंग समझ लो। लेकिन ये वाली सीरीज़ जो मैंने देखी, इसने मुझे बांध कर रख दिया। मतलब इसके अंदर आप जितना चाहे दिमाग लगाने की कोशिश करो वो बिल्कुल भी नहीं निकलता। आप बस उतना ही इसमें पता लगा पाओगे या उतना ही जान पाओगे जितना उस वक्त डायरेक्टर या राइटर आपको बताना चाहते हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ डार्क वेब सीरीज़ के बारे में, जिसे Netflix पे 2017 के अंदर रिलीज़ किया गया था। अभी फ़िलहाल मैंने इसका फर्स्ट सीज़न ही देखा और इसके अंदर 10 एपिसोड हैं और हर एपिसोड 45 से लगभग 50-55 मिनट तक का तो है। और मुझे ऐसे सही लगता है कि इसका अगर फर्स्ट सीज़न देखा तो उसके बारे में मैं बात कर लूँ, फिर इसके बाद सेकंड सीज़न देखेंगे तो वहाँ उसके बारे में बात करेंगे। और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने इसके दोनों सीज़न देख रखे होंगे और बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिन्होंने इसका एक भी सीज़न नहीं देखा होगा। तो मैं कोशिश करूँगा कि कम से कम स्पॉइलर देकर या स्पॉइलर ना ही दूँ और इसकी कहानी आपको अच्छे से बता पाऊँ मैं। तो सबसे पहले thanks Mudassir Arafat का, I think मैंने उनका नाम सही लिया है। अ, अगर ये वो वीडियो देख रहे हैं तो उन्होंने ही मुझे ये सजेस्ट की थी ये वीडियो। मुझे नहीं पता वो सब्सक्राइबर हैं, लेकिन उन्होंने कमेंट करके मुझे कहा था कि अजय ये डार्क वेब सीरीज़ और एक और सीरीज़ थी, उन्होंने इन दो सीरीज़ का नाम मेरे लिया था, कहता कि इन्होंने ये जान है Netflix की, तो उनके कहने पे मैं ये सीरीज़ देखने बैठा था। डार्क वेब सीरीज़ को डायरेक्ट किया है बैरन बो ओडन ने, नाम में शायद प्रोनाउंसिएशन में गड़बड़ हो सकती है। और इसके इसके जो राइटर हैं वो भी यही हैं। इन्होंने ये जो स्क्रिप्ट जो है, इसकी जो कहानी है वो अन्य चार राइटर के साथ बैठकर लिखी है। मतलब इन्होंने, इनका बहुत ज़्यादा क्रेडिट है इस स्टोरी को लिखने के अंदर। अब कहानी पर आते हैं। तो जर्मनी में एक टाउन है विडन, वहाँ पर न्यूक्लियर पावर प्लांट है और वहाँ विडन में ही एक गुफा है, विडन केव जो इसको कहते हैं। तो विडन केव में क्या है कि अंदर जाते हैं, जब उस गुफा के अंदर जाते हैं तो अंदर ही एक क्या है कि एक अलग से एक और गुफा है, या आप कह सकते हैं वो टाइम ट्रैवलिंग का या ब्लैक होल, ऐसा कुछ आप समझ सकते हैं। तो जब उसके अंदर जाते हैं तो आ, कोई इंसान जब उसके अंदर जाता है तो वो टाइम में ट्रैवल कर सकता है, पास्ट में जा सकता है। आ, मैंने तो अभी तक सीज़न वन में उसको पास्ट में ही जाता हुआ देखा है। तो इसके अंदर तीन गेट हैं। एक तो एंट्री का गेट जिसके अंदर 2019 में अगर कोई इंसान खड़ा है तो वहां से वो एंटर करता है, फिर वो दो अलग अलग टाइम में जा सकता है। जैसे एक तो तैंतीस साल पहले जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ इसमें तैंतीस साल का कॉन्सेप्ट दिखाया गया है कि तैंतीस साल पहले, तैंतीस साल पहले, जैसे कि 2019 में है तो 2019 से तैंतीस साल पहले 1986 में, या फिर उससे भी तैंतीस साल पहले 1953 के अंदर इसमें जाता हुआ दिखाया गया है। और ये इतना आसान नहीं है समझना, इसके अंदर बहुत सारे करैक्टर हैं। और ऐसा भी नहीं है कि अगर इसको मैं किसी को ट्रैवल करना है तो उसको तीन दिन पहले जाना है तो <laughs> वो इस गुफा में जाएगा, यहाँ पे गेट खोलेगा, वो तीन दिन पहले पास्ट में चला जाएगा, कुछ गड़बड़ करके आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं इसके अंदर। इसमें इतना ज़्यादा टाइम ट्रैवलिंग दिखाया गया है कि इसको देखकर सर चकरा जाएगा। जो ये सीरीज़ है डार्क वेब सीरीज़, इसने पाँच अवार्ड पहले ही जीत चुके हैं और सत्रह अवार्ड के लिए नॉमिनी है। और अगर इसके लिए कोई परफेक्ट शब्द मुझे जितना अब तक मिल पाया है तो मैं यही कह सकता हूँ कि एक मास्टरपीस है। ये इंग्लिश में है, इंग्लिश और जर्मन दो लैंग्वेज में, और इंग्लिश में आपको इसके सब टाइटल्स भी अवेलेबल हैं, वहाँ पे आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। आप ये मत बोलना कि यार हमें इंग्लिश नहीं समझ आती, क्या यार ये नहीं देख पाएंगे। अगर जब तक इस चीज़ को देखोगे नहीं ना तो कंपेयर कैसे करोगे और बाकी वेब सीरीज़ के साथ कि भी इतना ज़बरदस्त काम, इतना ज़बरदस्त डायरेक्शन, राइटिंग इतनी परफेक्ट कैसे कर सकता है कोई। मेरे पास अभी भी कोई प्रॉपर या परफेक्ट ऐसा कोई वर्ड नहीं मिल पा रहा कि आपको मैं बता पाऊं ये सीरीज कितनी उम्दा लेवल के। आप एक काम करिए, आपने अभी तक नेटफ्लिक्स इंडिया या अमेजोन इंडिया जितने भी भारत की जितनी भी कहानी आए हैं, आपको जो भी आपकी सबसे फेवरेट, सबसे उम्दा लेवल की, आपको अव्वल दर्जे की आपकी जो वेब सीरीज है, आप उसका कंपेयर अगर इससे करके देखोगे तो मैं यही कहूँगा कि डार्क वेब सीरीज उससे लाख गुना बेटर है। जब ये सीरीज देख के हटा तो मेरे दिमाग में एक सवाल ये भी उठ रहा था बार बार, क्यों भारत में ऐसे कचरा जो सीरीज आ रही है ऐसी क्यों आ रही है, ऐसा क्यों ढंग की कोई राइटिंग नहीं लिख रहा, क्यों ढंग के कोई डायरेक्शन क्यों नहीं कर रहे भारत के अंदर, वो भी तो कर सकते हैं, क्यों ना ऐसी चीज़ लेके आ जाएं कि सब सन रह जाएं। बाहर की चीज़ें यार इतना ज़बरदस्त चीज़ देखा यार, मैं ये नहीं कह रहा कि आ, हम कोई कम है यार, बहुत अच्छे अच्छे राइटर बैठे हैं, बहुत अच्छी अच्छी डायरेक्शन करने के लिए बैठे हैं, लेकिन क्या होता है कि उनको मौका भी नहीं मिल पाता। केवल इसमें टाइम ट्रैवलिंग ही नहीं दिखाया गया, इसके साथ साथ बहुत सारे करेक्टर एक दूसरे के साथ कैसे कनेक्टेड है, उनका पास्ट में उनके यानी पास्ट यानी तैंतीस साल पहले उन्होंने क्या किया था, वहाँ उनका रिलेशन मतलब वहाँ जो उन्होंने जो चीज़ की थी आज उनके प्रेजेंट को इफेक्ट कर रही है, बहुत सारी चीज़ें इसमें मतलब जब देखा धीरे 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 चीज़ें सामने आने लगी तो दिमाग की ना यार कह सकते हो कि ढक्कन ना उड़ने को हो गया। मतलब अब यार इतना पागलपन लग रहा था यार, ये क्या चल रहा है यार, इतना सस्पेंस इसके अंदर जो सोच नहीं रहे थे, जिसके बारे में सोचा था वो नहीं है, कुछ और ही निकल रहा था। ये सीरीज शुरू होती है माइकल के सुसाइड से, जो 21 जून 2019 को सुसाइड करता है, और 4 नवंबर 2019 को मिकेल नाम का एक 11 साल का लड़का उसका गायब होना, मतलब गायब, सबको लगता है कि विडन टाउन में सबको लगता है कि उसका किसी ने किडनैप कर लिया है, तो यहाँ से वो चीज़ शुरू होती है। इसके दो एपिसोड खत्म होते होते आप इस सीरीज़ के एडिक्टेड हो जाएंगे, मतलब आप देखे बिना रह नहीं पाएंगे कि इसके अगले एपिसोड में क्या है, इसके अगले एपिसोड में क्या है, मतलब लगातार आप इसके बैठकर सिर्फ दो एपिसोड तक आपको अपने आप को, यार मैं कहूँगा कि सिर्फ एक एपिसोड, एक एपिसोड के बाद इतना इंटरेस्ट इसके अंदर बन जाएगा, क्योंकि यार टाइम लगता है चीज़ को बनने में, इसने वही चीज़ दी है। यानी ऐसे नहीं कि कोई चीज़ ऐसे चुटकी बजाते हुए चीज़ चल रही है, ना ना, इसमें बहुत प्यार से इतना स्मूथली, इतना मतलब उस स्मूथनेस के साथ भी अपने को पजल कर दिया है। काफ़ी सारे ऐसे व्यूअर्स हो सकते हैं जिनको ये सीरीज़ फर्स्ट टाइम में शायद ना समझ आए, तो मैं उनको रिकमेंडेड करूंगा कि प्लीज़ इसको सेकंड टाइम ज़रूर देखना, क्योंकि फर्स्ट टाइम में जो आपके दिमाग का जो इसने दही किया होगा ना, सेकंड टाइम में जरूर आप लोगों को इसको देखोगे तो आप जरूर सेटिस्फाई हो रहे होगे। ये नहीं है कि आप इसको फर्स्ट टाइम में जब देख रहे होगे तो आपका दिमाग का दही का मतलब आपको पसंद नहीं आ रही होगी, ये पसंद आ रही होगी, लेकिन इतना मतलब इसके अंदर इतना दिमाग यूज हो जाएगा कि आप देखोगे कि यार ये इससे कैसे रिलेटेड है, ये पास्ट में उसके साथ कैसे रिलेटेड है। एक तो नाम उनके टोरंटो ऐसा कुछ नाम हो गया, जोनस, उलरिच, हाना, इन सब के नाम, फिर इनके पिता माता पिता के नाम, इनके दादा दादी, मतलब यार पास्ट में जा रहे हैं तो पास्ट में तो ये पूर्वज तो आएंगे ही आएंगे, इन सब चीज़ों का इनके साथ कैसे रिलेशन है, सब चीज़ें इसके अंदर कनेक्टेड हैं। तो माइकल का सुसाइड करना, मिकेल का गायब होना, ये सब एक चीज़ों, ये सब चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। तो इसका पता लगाने के लिए माइकल का बेटा जोनस उस गुफा में जाता है एक मैप की मदद से, तो जो उसे अपने ही पिता यानी माइकल के रूम से उसे मिला हुआ होता है। और जब वो उस गुफा में जाता है तो उसको ऐसी कोई टाइम ट्रैवलिंग का चीज़ का पता चलता है कि यहाँ से वो पास्ट में भी जा सकता है। तो वो 1986 के टाइम में चला जाता है जहाँ पे उसे मिकल दिखता है, यानी मिकल जो गायब हो चुका है प्रेजेंट यानी 2019 में, उसको 1986 में वहाँ पे वो दिखा दिखता है। तो उसे एक चीज़ भी पता चलती है कि मिकल और माइकल का क्या रिलेशन है, उसे जानकर वो दंग रह जाता है। मतलब अब मैं बताने वाला नहीं हूँ कि भाई उसने उसे क्या पता चलता है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि किसी का भी इंटरेस्ट ख़राब हो इस चीज़ के अंदर। और जब वो वापस 1986 से 2019 में वापस आता है तब उस उसे एक प्यार होता है, जैसे कि जब तक वो अभी पास्ट में नहीं गया था तो एक लड़की से वो प्यार करता है जिसका नाम होता है मार्था, उसे वो बहुत प्यार करता है। लेकिन जब वो टाइम ट्रैवल करके वापस 2019 में आता है तो उस लड़की के प्रति उसका रिलेशन अब बदल चुका है, अब वो चाहकर भी उससे प्यार नहीं कर सकता। एक बार तो मेरे को बहुत हंसी आई थी यार इस सीन पे। और जोनास अपने ओल्डर जोनास, मतलब कि जो फ्यूचर से आया एक जोनास है, उससे भी मिलता है जो उस वक्त से आया है जहां पर जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो 1953 के अंदर क्रिएट होना स्टार्ट हुआ था, इसमें दिखाया जाता है वहां पे उसकी कंस्ट्रक्शन चल रही थी, जो उन्नीस सौ तिरपन में क्रिएट हुआ, वो पता नहीं कब फटता है मुझे नहीं पता, शायद सेकंड इसके सीजन में मुझे पता चले। तो वो उस टाइम से आया हुआ होता है, उससे भी मिलता है वो, और मुझे नहीं लगता ये कोई स्पॉइलर है। और अब बात करते हैं कि इसका फर्स्ट सीजन देखने के बाद किन किन सवालों के जवाब जो मैं चाहता हूँ जानना, जैसे कि जोनास जो ओल्डर जोनास है उसके पास टाइम मशीन कहाँ से आई, आ, क्या वो मर चुका है इस चीज़ का जवाब, या फिर वो क्लोडिया के पास टाइम मशीन का ब्लूप्रिंट कहाँ से आया, वो टाइम में कैसे ट्रेवल कर रही है, नोहा कौन है, ब्रूटोज कौन है, या नोहा या ब्रूटोज दोनों एक ही हैं, उलरिच क्या वापस आ पाएगा? उलरिच का 1953 के अंदर जाना 2019 से 1953 में जाना और हेल्जे को मारने की कोशिश करना, क्या ये सब पहले हो चुका था? ये पहले लिखा हुआ था टाइम में कि बस ऐसे ही होने वाला है? और इंसान का असली मकसद क्या है? क्या वो टाइम में ही फंसा रह जाएगा या फिर इससे भी आज़ाद हो पाएगा? हाँ बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स होंगे जिनको मेरी बातें, बहुत सारी बातें जो है उनको समझ नहीं आ रही होंगी, वो सोच रहे होंगे क्या बात हो रही है। लेकिन जब आप इसका फर्स्ट सीज़न देखकर हटोगे, अब ये वाली वीडियो देखोगे, तब आपको समझ में आएगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा था। और अब अगर इसकी बात करूं डायरेक्शन की, तो क्या ज़बरदस्त डायरेक्शन और कितना ज़बरदस्त लिखा है यार इस सीरीज़ को। मतलब मैंने स्टार्टिंग में कहा ना, ये सीरीज़ जो है वो मास्टरपीस है यार। चार चार अवार्ड ये पहले जीत चुकी है, सत्रह अवार्ड के लिए पहले इसे नामांकित किया जा चुका है कि हाँ इसको और जीतने के लिए आगे भेजा जा चुका है। इतना ज़बरदस्त इसके अंदर कंटेंट है, इतना ज़बरदस्त इसके अंदर डायरेक्शन है, स्क्रीन प्ले, इसकी एक्टिंग, हर चीज़ के करेक्टर को ढलने का टाइम, सब कुछ, फैमिली ड्रामा, बहुत कुछ है इसके अंदर। केवल टाइम ट्रैवलिंग के ऊपर फोकस नहीं है, बहुत सारी और चीज़ों के ऊपर फोकस है, प्यार के ऊपर, फैमिली ड्रामा के ऊपर, बहुत। यानी ये सीरीज़ आपको यार बांध के रखने का, मैं कहूँ कि आपको बांध के रखेगी यार, वो तो बहुत छोटा वर्ड है। ये सीरीज़ आपको मतलब हिलने नहीं देगी यार आपकी सीट से, मतलब पलक भी नहीं झपकने देगी यार अब क्या होने वाला है क्या। और अब एक बात उन लोगों के लिए जिनकी उम्र तो बढ़ गई है लेकिन उनका दिमाग अभी भी घुटनों में है और जिनको लगता है अनन्या पांडे ने स्ट्रगल किया है, तो उनके आगे हाथ जोड़ता हूँ, प्लीज़ भाई इस सीरीज से दूर ही रहना। मैं नहीं चाहता यार तुम इस सीरीज का कचरा करो, क्योंकि तुम्हें समझ आने वाली है नहीं, तुम्हारे ये दिमाग तो है नहीं, तुम्हारे ऊपर से जाने वाली है। तो प्लीज़ कृपया करके इस सीरीज से दूर रहें। समझदार ही जो मैच्योर हैं, जिनके समझ सकते हैं, एक चैलेंज भी है एक तरीके से, जो इसको समझ सकते हैं तो वही इसको देखने की कोशिश करें। हाँ, बहुत जल्द इसका सेकंड सीजन भी मैं देख लूंगा, अभी मैंने देखना स्टार्ट नहीं किया, लेकिन जब देखने बैठूंगा तो मुझे लगता है कि मैं सारा सीजन यानी सेकंड सीजन पूरा एक साथ ही देख कर ही उठूँ, क्योंकि यार अब इतना इंटरेस्ट बन चुका है। अभी फिलहाल मेरे पास कुछ और भी काम है, इसलिए मैं सेकंड सीजन पे जा नहीं रहा हूँ, क्योंकि अगर उसका एक भी एपिसोड अगर मैं देखने बैठा तो मुझे सारे एपिसोड देखने पड़ेंगे, मुझे पता है कि वहाँ से मैं नहीं उठने वाला। तो कुछ एक टाइम बाद इसका सेकंड सीजन का रिव्यू भी मैं अपने इस चैनल पे अपलोड कर दूंगा, और उस वीडियो में हम सेकंड सीजन और फर्स्ट सीजन में दोनों में विद स्पॉयलर्स के साथ सारी आराम से बात करेंगे। जो भी सवाल हमारे मन में उठ रहे हैं कि भाई यहाँ ये चीज़ कैसे हुई, उन सब की बातें वहाँ हम करने वाले हैं। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा, इस सीरीज़ नहीं, इस फर्स्ट सीज़न को मैं देना चाहूँगा 9.5 आउट ऑफ 10 स्टार। मतलब 0.5 इसलिए काट रहा हूँ क्योंकि चांद में भी दाग होता है। क्लियर? ओके, बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।